नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का कृषि हब यूट्यूब चैनल में। तो किसान भाइयों, आज मैं आप सभी के लिए एक नई वीडियो लेकर आ चुका हूं। बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो है, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं बलराम ताल योजना, जो कि प्रधानमंत्री की तरफ से ये चलाई गई है। प्रधानमंत्री सिंचाई योजना का एक घटक है बलराम ताल योजना। इस योजना में अगर आप ताल खुदवाते हैं अपने खेती में, ठीक है, तो आपको पचहत्तर परसेंट तक की सब्सिडी यहाँ पे मिलती है। तो पूरा डिटेल में बताने वाले हैं किस राज्य में ये योजना चल रही है, किस राज्य के किसानों को इसका फ़ायदा मिलने वाला है और कैसे इसके लिए आवेदन करें, कहाँ जाना पड़ेगा, क्या डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे, कैसे आप इसका सब्सिडी ले सकते हैं, पूरा डिटेल में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आप सभी किसान भाइयों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल और कारगर सिद्ध होने वाली है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है ज़्यादा से ज़्यादा किसानों के पास, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। नीचे रेड कलर का बटन है, सब्सक्राइब पे क्लिक कीजिए और बगल में घंटे को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी किसान भाइयों को मिलती रहे। तो चलिए किसान भाइयों, बात कर लेते हैं बलराम ताल योजना जो है, अब इसके लिए आप लोग आवेदन कैसे करें और जाने कैसे और कहाँ करना आवेदन, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि देश में खेती का रकबा बढ़ाने के लिए सरकार की ओर से कई सिंचाई योजनाएं चलाई जा रही हैं। इतना ही नहीं, सरकारी योजनाओं के तहत किसानों को सिंचाई संसाधन व यंत्र सब्सिडी पर मुहैया कराए जा रहे हैं, ठीक है। वहीं सतही जल, भूमिगत जल स्तर बढ़ाने के लिए सरकार की ओर से तालाबों व नहरों के निर्माण का कार्य भी करवाया जा रहा है। इसके अलावा सरकार की ओर से किसानों को अपने खेत पर जल संचय के लिए तालाब का निर्माण करवाने पर सब्सिडी दिए जाने की व्यवस्था भी की गई है। आइए जानते हैं कि किसान अपने खेत पर तालाब बनवाने के लिए सरकार से कैसे सहायता प्राप्त कर सकता है। प्रधानमंत्री सिंचाई योजना का एक घटक बलराम ताल योजना है, इसके बारे में आपको यहाँ पे डिटेल में बताने वाले हैं। तो जो जो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के कई घटक हैं, जिनमें तालाब निर्माण भी एक है। मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने प्रदेश में पहले से चल रही बलराम ताल योजना को प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत शामिल कर लिया गया है और साथ ही राज्यों के किसानों से योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। कृषि के समग्र विकास के लिए सतही एवं भूमिगत जल की उपलब्धता को समृद्ध करने की आवश्यकता की पूर्ति हेतु बलराम ताल योजना को प्रदेश में संचालित किया जा रहा है। वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में इस योजना को पुराने प्रावधान के अनुसार अनुदान दरों को यथावत रखते हुए लागू किया जाएगा। तो चलिए किसान भाइयों, बात कर लेते हैं कि इस योजना का लाभ किन किसानों को मिलने वाला है। तो इसमें यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि जिन किसानों के खेतों में पूर्व से स्प्रिंकलर या ड्रिप इरिगेशन यंत्र स्थापित है, मात्र उन्हीं किसानों को इस योजना का लाभ प्रदान किया जाएगा। बलराम ताल, ताल योजना के तहत दिया जाने वाला अनुदान यानी कि सब्सिडी कितना होगा और इसका क्या जो भी रेशियो आपको मैं बता दूं। इस योजना में सामान्य कृषकों को अपने बैंकों में बलराम ताल निर्माण हेतु स्वीकृत लागत की प्रावधानिक अनुदान चालीस प्रतिशत अधिकतम अस्सी हज़ार रुपये के अतिरिक्त लगने वाली राशि का व्यय स्वयं वहन करना होगा। इसी प्रकार लघु सीमांत कृषकों को स्वीकृत लागत के अनुसार प्रावधानिक अनुदान का पचास प्रतिशत अधिक राशि अस्सी हज़ार रुपये के अतिरिक्त लगने वाले व्यय का वहन स्वयं करना होगा। इसी प्रकार अनुसूचित जाति जनजाति के कृषकों को स्वीकृत लागत के अनुसार प्रावधानिक प्रावधानित अनुदान पचहत्तर प्रतिशत अधिकतम राशि एक लाख रुपए के अतिरिक्त लगने वाले व्यय का वहन स्वयं करना होगा। इसी के साथ साथ किसान भाइयों बात कर लेते हैं कि बलराम ताल योजना के लिए आवेदन की पात्रता क्या होनी चाहिए और कब और कहाँ इसके लिए आवेदन करेंगे। ठीक है, तो आपको मैं बता दूं, तालाब निर्माण के लिए वे किसान ही पात्र होंगे जिनके पास वित्तीय वर्ष 2017-2018 एवं उसके बाद प्रदेश में विभाग द्वारा संचालित किसी भी योजना के माध्यम से ड्रिप या स्प्रिंकलर सेट की स्थापना की गई हो एवं वर्तमान में वह चालू स्थिति में हो। इसका सत्यापन भूमि संरक्षण सर्वे अधिकारी द्वारा किया जाएगा। ताल निर्माण के लिए स्वयं की भूमि होना अति आवश्यक है। पट्टे की भूमि पर कृषक काबिज नहीं अथवा अतिक्रमित भूमि पर निर्माण कार्य स्वीकृत नहीं किए जाएंगे। दोस्तों बात कर लेते हैं कब और कहां इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो योजना के तहत आवेदन कब तक कर सकेंगे? वर्ष 2020-2021 हेतु ई कृषि यंत्र अनुदान पोर्टल पर प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत बलराम तालाब के जिलेवार लक्ष्य जारी किए गए हैं। इन लक्ष्यों के विरुद्ध 11 फरवरी 2021 तक पोर्टल पर आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए किसान भाइयों को बलराम ताल अनुदान हेतु ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके ऑनलाइन आवेदन ई कृषि यंत्र अनुदान पोर्टल पर किए जा सकते हैं। इसके अलावा किसान भाई MP ऑनलाइन या किसी इंटरनेट कैफे पर जाकर भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आपको जिला कृषि विभाग से संपर्क करना होगा और वहां से पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। और ये जो लिंक आपको नीचे दिख रहा है, इस लिंक पर आप लोग जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। तो किसान भाई उम्मीद करते हैं कि वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। कोई प्रॉब्लम हो इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। और इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो अगर आपको चाहिए तो कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिएगा। इसी प्रकार से खेती किसानी से जुड़ी कृषि यंत्र सब्सिडी और ट्रैक्टर वगैरह से रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चाहिए तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।